नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारे इस यूटूब चैनल में जिहां आए आज हम सभी जानते हैं सोते वक्त मोजे में कटा हुआ प्याज रखकर के सोने के फायदों के बारे में आप सभी जानते हैं कि प्याज बहुत ही गुणकारी और शदी है और लहसुन भी ये वायू को भी शुद्ध करती है खाने पर तो ये हमारे लिए बहुत ही गुणकारी है ही पर इसके साथ ही साथ अगर आप इसे मोजे में रखकर के रात को सोते हैं तो भी आपके लिए ये अलग-अलग फायदे ले करके आती है आज हम सभी इसी बारे में जानेंगे घरे अगर आप प्याज का एक सलाइस अपने पैर के निचले हिस्से में रखकर के उस पर से मोजे पहन करके सोते हैं तो आप की सेहत के लिए ये बहुत फायदे मंद होगा क्यूंकि आप सभी जानते हैं हमारे पैरों में बहुत सारे तंत्र हैं जो शरीर के हर हिस्से से रख करके सोते हैं तो आप के लिए फायदेंद होगा आई जानते हैं क्या क्या फायदेंगे मोजे और प्याज का यह उपाय बुखार में सबसे अधिक प्रभावकारी है अगर आप बुखार महसूस कर रहे हैं तो रात को सोते वक्त यह उपाय आजमाएं और आराम से सो जाएं यह प्याज आपके शरीर की सारी गर्मी सोख लेगा और आप रहत महसूस करेंगे प्याज इंटी बैक्टीरियल गुनों से भरपूर होता है शरीर के किसी भी हिस्से में रखने या रगरने पर यह बैक्टीरिया का नाश करता है और बढ़े हुए तापमान को कम करता है प्याज को पैर में रख करके सोना पैरों से आने वाली गंध को भी दूर करने में मददकार होता है आप सभी ने देखा होगा बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जिनके पैरों में से गंध आती है उसको दूर करने के लिए ये अच्छी आउश्यदी है क्योंकि प्याज की तेजगंद अपने आसपास की वायू को शुद्ध करने में सहायक होती है ऐसा भी माना जाता है कि प्याज को इस तरह पैरों के बीच रखने से पेट की संक्रमर से भी निजात मिलती है और किद्नी से संबंधित समस्याओं भी दूर होती है यहाँ रक्त को शुद्ध करने में मददकार है यहाँ उपाय छोटी आथ और मुतराश्य की समस्याओं में भी फायदे मंद है इसके अलावा सरदी जुकाम और संक्रमर के लिए भी आप यह तरीका आजमा सकते हैं मोजी में प्याज रख करके सोने का जहां यह बहुत ही गुणकारी और शदी के रूप में आप सभी के लिए कारिये करेगी बस आपको खाने में भी इस्तेमाल करना है क्योंकि खाने से भी इसके बहुत सारे फायदे होते हैं यह इंटी बैक्टिरियल और इंटी फंगल गुनों से भरपूर होती है इसलिए आपकी इमेनिटी सिस्टम को यह भी मजबूत करता है जिसके बदलत आपको प्रोब्लेम कम होती है आप पर संक्रमण इत्यादी वाली बिमारियां कम होती है उनका आक्रमण कम होता है तो यह थी आज की जानकारी नई जानकारी के साथ आप सभी से जुड़ेंगे नए एपिसोड में तब तक के लिए धन्यवाद नमस्कार दोस्तों